इस्तर्थ साम आलेकुम आप आप सारे लोग खारएग्स होंगे आज किस लेक्चर के आंदर हम देखेंगे किस तरह से आप एक फ्री दीम इंस्टॉल कर सकते हैं अपने शौट फाय स्टोर के अंदर तो चले चलते हैं लैपट आप स्क्रीन के ओपर हो देखते हैं फ्रैक्ट तो यहां पे दहiliar हमारे जो दॺजय करें कि आदि हम धरंगा के सिंपल यहांपर आजाएंगे हम देखें को यहांन से हमारा पास कारे आप सब्सक्राइब तो यहां पैंपर उसक weight Let's करता हूँ एंए यहां से जो है एड देम करता हूं और विसीट श्टूर upload zip from github अब upload जो है वो paid themes के लिए होता वो next lecture के अंदर हम देखेंगे अभी हम free themes के अब आट जाते हैं तो हम इस पे click करते हैं visit store के उपर तो यहाँ पर देखें different themes available हैं जो के paid भी है free भी है तो हम क्या करते हैं free theme यहाँ से क्या करते हैं add करते हैं अपने store के अंदर let's suppose मैं यह इस पर click करता हूँ यह थी मुझे अच्छा लग रहा है तो इस पर simple click करने के बाद simple यहाँ पर मैं click करूँगा try theme try theme करने के बाद simple मेरा जो store है वो यहाँ पर मैं add कर दूँगा तो simple यहाँ पर मैं click कर दूँगा add theme के उपर और यहाँ पर यह अप्लोड होना start हो रहा है ओके तो अब हमारे पास जो दो theme है वो यहाँ पर एक dawn theme है जो के current theme है और यह theme library यह है दूसरा sorry इसका जो theme library यहाँ से हम इसको customize करेंगे यहाँ से हम visually customize कर सकते हैं तो basically यह theme है यह थोड़ा सा load हो रहा है इसको load होने दे उसके बाद हम इसको देखेंगे कि क्या करना है हमने इसके साथ तो अगर मैं इसको preview करूँ simple यह add भी हो चुका है तो अगर मैं यहाँ इसको publish करूँगा right now अगर मैं अपने store को देखूँ तो उसके ओपर यह theme अवेलेबल नहीं है ठीक है यहाँ पर देखेंगे यह theme हमारे पस अवेलेबल है इस तरह से कुछ मैं इसको क्या कर देता हूं publish कर देता हूं publish का मतलब यह है कि यह theme अब मेरे store के उपर implement हो चुका है और normal users को यह जो है वो नजर आएगा मैं इसको दुबारा से reload करता हूं तो यहाँ पर देखें यह कुछ इस तरह से हमारे पास theme का complete layout आचुका है कभी भी जो images है वो सारी images as it is यहाँ पर नहीं आएंगी इस तरह से layout आएगा और उसकी images जो है जो भी आपकी images होंगी product की वह आप उसको add कर पाएंगे तो हम यहाँ पर free theme install कर चुके हैं और इसको हम देख चुके हैं यहाँ पर देखें एक्टिव जो dawn है वो current theme है और वो active है published है तो इसको मैं again अगर publish कर दूँ तो simply यहाँ पर यह published show हो रहा है और यह इस time published है राइट वीव इस store again मैं store देख लेता हम तो same वही हमने जो theme install किया था वो यहाँ पर आ चुके है तो आई हो आपको समझ आई होगी कि free theme किस तरह से install करते हैं आगे चलके lectures के अंदर हम इनको customize भी करना सीखेंगे but right now आप किस उसर नागे चलके सब्सक्रणाज इस कर सकते हुए जो मैं बिल्दा नेक्स लेगे तो एंगे तो चलके रेंदे हिक एंद दिल्देंग किस्वारिंदें जो आइंडवारी बैं चलके देल्देंगे एंडब एंडब और आपको प्राइब एंदेंडेंदेंगे